क्या हाल है साथियों, मैं विकास तोमर आपके अपने trustworthy channel study for civil services पे आज आपके समक्ष लेके आ गए हैं 5 March का current affair हिंदी इंग्लिश दोनों ही भाषाओं में, और जो हमारे मोस्ट इंपॉर्टेंट एग्जामिनेशन है जैसे UPSC, UPSC का EPFO और अदर स्टेट पीसी एग्जामिनेशन के लिए से संबंधित आज के जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं वो जान लेते हैं। देखिए, Merchant Digitization Summit, ठीक, जो कारोबारी हैं उनका डिजिटाइजेशन करना है, इसकी समिट हुई है। समझेंगे क्या चीज़ है। Karnataka ने इंजीनियरिंग से रिलेटेड रिसर्च एंड डेवलपमेंट, ठीक, अनुसंधान और विकास की पॉलिसी लाई है नई। बैंगलोर बहुत बड़ा जो है वहाँ पे हब है, आईटी का हब है, इसलिए काफ़ी चीज़ें वहाँ पे होती हैं। तो उसी से रिलेटेड अब engineering research and development की बात करी जा रही है, क्या है पूरी जानकारी लेंगे लेंगे हम। और इसके बाद है कि Lateral entry, ठीक, पार्श्विक भारतीय भर्तियाँ जो हो रही हैं bureaucracy में, नौकरशाही में, उसके रीज़न क्या है, process क्या है, controversy क्या है। Swachhata Saarthi Fellowship क्या है, न्यूज़ जानेंगे। Caracal एक मतलब जानवर है, ये critically endangered में आ गया है, ठीक, और ये पहले जो है राजशाही लोग जो थे उनके पसंदीदा था, इससे संबंधित, ठीक। आगे बढ़ने से पहले आप लोग के लिए जेंटल रिमाइंडर है, EPFO का 2020 का हमारा 9 March से नया Paid Group चालू हो रहा है। कंप्लीट Paid Group है, इसमें टेस्ट सीरीज, स्टडी मटेरियल और पर्सनल गाइडेंस के लिए एक डेडिकेटेड डिस्कशन ग्रुप आप लोग को मिलता है। इसी तरीके से UPSC का 2021 UPSC का जो है NOTIFICATION आ गया है 2021 का, मैंने पूरा इसका ये वीडियो डिटेल्ड में बनाया है, उसका डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक डाल दूंगा, देख लीजिएगा उसे। इसका जो है UPSC 2021 का 12 March को कंप्लीट Paid Group चालू होने वाला है, आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। Eight five six four double eight zero five three zero nine six nine six zero double six zero eight nine पर कॉल करके एडमिशन ले सकते हैं, ठीक। अब देखिए पहला जो हमारा टॉपिक है यहाँ पर, देखिए यहाँ पे मेंस प्रीलिम्स दोनों के लिए ही इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे हम, अ, मेंस का मतलब देखें कॉन्सेप्ट भी क्या है, क्या फैक्ट हो सकते हैं, ताकि आप लोग जो है पूरी आपकी कंप्रिहेंसिव तैयारी हो सके। गॉट इट। सो, अ, यहाँ पे देखिए Merchant Digitization Summit या फिर जो है कारोबारियों का जो है डिजिटलीकरण करण कराया जा रहा है, समिट हुई है। समिट मतलब कोई सम्मेलन है, तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया फिक्की के साथ मिलकर, फिक्की क्या है आपका, ये आपकी एक तरीके की जो है कॉमर्स और इंडस्ट्री का जो है वो है आपका मतलब संस्था है जो कि, अ, ट्रेड यूनियन टाइप से है, ठीक है ना, ट्रेड यूनियन का ख्याल ये सब रखता है। और यूएन जो है बेस्ड एक बेटर देन कैश अलायंस है, वो भी इसका पार्ट था सम्मेलन का। इनका मतलब यहाँ पे Merchant Digitization Summit था ताकि आत्मनिर्भर भारत की तरफ बढ़े, ठीक है ना, कैश वैश मत हो, डिजिटाइजेशन। और यहाँ पे देखिए ज़्यादातर जो फोकस था वो किन क्षेत्रों पर था, हिमालय क्षेत्र, ठीक, और नॉर्थ उत्तर पूर्वी भार-, भारत के क्षेत्र और आकांक्षी जिले यानी कि एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट पे था। एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट की स्कीम कौन लाया है, नीति आयोग लाया है, ठीक है ना।
नीति आयोग लाया हुआ है। सबमिट का जो है ये series of learning exchange among all states, ये एक सीरीज़ है लर्निंग एक्सचेंज, मतलब स्टेट्स के बीच में, यूनियन टेरिटरीज के बीच में जो भी लर्निंग हो रही है सब आपस में बांटो। उसी सीरीज़ में 9 दिसंबर को ये हुआ था, unlocking the value of fintech promoting digital payment, ठीक है ना। तो ये जो सबमिट हुआ है आपका डिजिटलाइजेशन वाला, मर्चेंट वाला, ये इसी जो है ये सीरीज जो चल रही है लर्निंग एक्सचेंज वाली, इसमें पहले 9 दिसंबर को हुआ था, उसी से संबंधित जो है ये वाला सबमिट अभी हुआ है। पहले क्या होता है फिनटेक, फिनटेक क्या होता है, फाइनेंशियल technology, ठीक है, फाइनेंशियल technology जैसे लोन वोन लेना तो फाइनेंस की ये सब वित्तीय चीज़ें हैं, ठीक, उससे technology जोड़ के नई जो डिजिटल कैसे प्रमोशन करना है पेमेंट का, ये पहले हुआ था, ठीक। अभी हम क्या कर रहे हैं, सबमिट कर रहे हैं कि मर्चेंट्स को जो है लाया जाए, डिजिटाइजेशन किया जाए, उनका कारोबार बनाया जाए। अब देखिए यहाँ पे क्या है, नेशनल लैंग्वेज ट्रांसलेशन मिशन है एक। लैंग्वेज मतलब लोकल लैंग्वेज में भी जो है डिजिटल से संबंधित सारी जागरूकता और लोगों के अंदर जो है उनको अवेयर किया जाए, उसके लिए यह बात हो रही है। लोकल लैंग्वेज करते हैं ताकि जो है ट्रस्ट और एम्पावरमेंट, सशक्तिकरण जरूर होती है, ठीक। अगर मान लीजिए वहाँ क्वेश्चन आपसे पूछ ले, स्टेटमेंट में पूछ ले कि भैया हम लोकल लैंग्वेज में यूज़ करके भी जो है डिजिटल को बढ़ा सकते हैं, तो हाँ बिल्कुल बढ़ा सकते हैं। तो इस तरीके से क्वेश्चन पढ़ते समय क्वेश्चन फ्रेम करना जरूर ज़रूरी है। और क्वेश्चन आप राइट सेट ऑफ क्वेश्चन तभी फ्रेम करेंगे जब आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आपने देखे होंगे कि UPSC या फिर अदर आयोग किस तरीके से पूछ रहा है, ठीक। अब यहाँ पे यही है कि रिस्पॉन्सिबल Merchant Digitization Summit हुआ है, आपका कारोबारियों को डिजिटलीकरण करने के लिए प्रेरणा मिलेगी और ये सारी चीज़ें हैं। और इसमें इंक्रीज फोकस है मेड इन इंडिया, आत्मनिर्भर भारत। और इसमें कई सारे देखो रूरल नेटवर्क में भी जोड़ने की जरूरत है डिजिटली डिजिटाइजेशन करने के लिए। देखो ऐसा है हिंदुस्तान में 2011 के अगर सेंसस के हिसाब से देखा जाए तो अभी भी हमारा 70% के आसपास जो जनता है, 71.16 अगर टू बी प्रिसाइज, वो अभी भी ग्रामीण क्षेत्रों में ही रहती है। तो वहाँ पे कोई भी हम मिशन, कोई भी योजना चलाएँ, ग्रामीण क्षेत्र से वो जो है अछूता नहीं रह सकता, सीधी बात है। तो यहाँ पे भी क्या है, रूरल नेटवर्क में जाए, वहाँ पे स्वयं जो आपका सेल्फ हेल्प ग्रुप है, कम्युनिटी एनेबलर है, उनको भी डिजिटल इकोसिस्टम से जोड़ो, ठीक। और उनको भी वहाँ पे जो है आप फॉर्मल economy से लोन वोन दे सको, आराम से क्रेडिट मिल जाए। कई सारे मिलियन ऑफ मर्चेंट्स हैं वहाँ पर, छोटे छोटे हैं। अब अब जो है वो भीम यूपीआई वो सब लेके पैसा जो ऑनलाइन ही ले लेते हैं, ठीक। और ये इनॉर्मस अपॉर्चुनिटी है कई सारे कारो-, कारोबारियों के, के लिए कि भैया अपना डिजिटल कर लें। तो अब देखो ये भी है, पहले आप अब आजकल देखो कई सारे रेडी वाले, ठेला वाले जो हैं वो उनको कोई कैश रखने में दिक्कत नहीं होती है। पहले क्या होता था, बेचारे दिन भर कमाते थे, शाम को लूट लिए जाते थे, तो फालतू में जो है बहुत दिक्कत होती थी। अब क्या है, सीधे बैंक अकाउंट में चला गया, खसी खुसी जाते हैं, कोई कहते हैं आओ लूट लो, कुछ नहीं होता है, आई नहीं पैसा, ये वाली <laughs> बात है। ठीक, स्मार्टफोन और ये सब जो है, हालांकि डिजिटल की बात हो रही है, लेकिन स्मार्टफोन की अभी पेनिट्रेशन कम है हिंदुस्तान में। टारगेट गवर्नमेंट का जो है ये बहुत ही ज़्यादा एम्बिशियस है, ठीक है ना, कि गवर्नमेंट ये चाह रही है कि एक अरब बिलियन मतलब वन बिलियन डिजिटल ट्रांजैक्शन हो पर डे पूरे भारत में। ठीक, अभी कितना होता है, दो से तीन बिलियन होते हैं पूरे मंथ में, तो एक दिन में ये हो, ये काफ़ी ज़्यादा जो है बड़ा टारगेट है, बहुत ही ज़्यादा महत्वाकांक्षी टारगेट लग रहा है। पर्सन टू मर्चेंट अभी जो है हर महीने जो है डिजिटल पेमेंट जो होता है दस से बारह बिलियन ट्रांजेक्शन एवरी मंथ होते हैं। एवरेज देखा जाए तो दो से तीन ही है ट्रांजेक्शन हर महीने। ठीक, तो एक बिलियन तो काफ़ी ज़्यादा लग रहा है। बेटर देन कैश अलायंस क्या है, ये एक पचहत्तर गवर्नमेंट कंपनियां और अंतर्राष्ट्रीय संगठन, इन सब का जो है एक अलायंस है, पार्टनरशिप है ग्लोबल। और ये चाहती है कि भैया लोग कैश की जगह डिजिटल पेमेंट करें ताकि पॉवर्टी और और इंक्लूसिव ग्रोथ हो सके। ठीक, पॉवर्टी को ख़त्म कर सके और जो है आपका समावेशी ग्रोथ हो सके, ये वाली बात है। उसके बाद ये सितंबर 2012 में चालू हुआ था। इसमें United Nation Capital Development Fund भी है, सीडीएफ, और यूनाइटेड स्टेट्स का agency for international development, USAID नाम से आपने सुना होगा इसको। और बेलिंडा, ये sorry Bill and Melinda sorry Gates Foundation है, सिटी ग्रुप, और ये सारे सारे मिलके जो है ये क्या बनाते हैं, better than cash alliance. FICCI जो है आपका नॉन गवर्नमेंट जो है ट्रेड एसोसिएशन एडवोकेसी ग्रुप है। ठीक, नॉन गवर्नमेंट गैर सरकारी व्यापार संघ, इसके इसके पोषण समूह संबंधित संस्था है। ठीक, व्यापार किस तरीके से होना चाहिए जो भी संबंधित है उनसे, उनको जो है बताता है। और ट्रेड यूनियन एज सच बिल्कुल जो मैंने पहले बताया उसकी बात नहीं कर रहा, व्यापार से बात करता है ये, व्यापार से रिलेटेड जो भी चीज़ें होंगी उसको जो है बढ़ाता है। उन्नीस सौ सत्ताईस से बना था ये, तो मतलब भारतीय जो फ्रीडम स्ट्रगल था उस समय से। और इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है, बारह स्टेट और आठ कंट्रियों में है पूरी दुनिया में। ठीक, अगला जो हमारा टॉपिक है वो है Karnataka ने अभी engineering research and development नीति का विमोचन किया है, लॉन्च किया है। सिंपल सी चीज़ है इसमें कि भैया जो भी Karnataka ने कहा है कि कंट्रीब्यूशन हमारी कंट्री में या ये engineering and R and W R and D sector से पैंतालीस परसेंट तक बढ़ाया जा सकता है कंट्रीब्यूशन।
सिर्फ Karnataka के द्वारा, समझ रहे हो, जो भी कंट्रीब्यूशन है पूरे भारत में जो है वो कह रहा है कि इंजीनियरिंग आर एन डी जो है आपके सेक्टर वो पैंतालीस परसेंट से हम बढ़ा सकते हैं अगले पाँच सालों में। ठीक, स्टेट गवर्नमेंट ये कह रही है पचास हज़ार कई नई नौकरियों का जो है सर्जन होगा, जनरेशन होगा। और नैसकॉम, अब ये नैसकॉम जो है इंडिया की आईटी सेक्टर जो होते हैं ना उसमें वो मतलब उसको जैसे बढ़ाती है सेक्टर, उस जो है उसमें ध्यान देती है। ठीक, उसमें कह रही है कि भैया सौ बिलियन डॉलर की इंडस्ट्री है अगले पाँच साल तक, ये ई आर एन डी वाली, और इंजीनियरिंग रिसर्च एंड डेवलपमेंट पांच की सेक्टर हैं, ध्यान रखना इसको। यहाँ पे अगर पूछे तो पांच की सेक्टर कौन से कौन से हैं, aerospace, defence, auto, auto component, EV, EV क्या है, electronic vehicle, biotechnology, pharma and medical devices, semiconductor, telecom, E S D M. E S D M क्या है, electronic system and electronic system design and क्या है ये, design and maintenance, design and manufacturing हो गया यहाँ पे। ठीक, और सॉफ्टवेयर प्रोडक्ट ये पांचवा है। पांच सेक्टर है जिसके अंतर्गत जो है ई आर एन डी का जो है काम होगा। बेंगलुरु में ही अगर देखा जाए तो चौंतीस परसेंट जो है एम एन सी पूरे इंडिया के बेंगलुरु में है। पचास परसेंट जो है वो जो फॉर्च्यून फाइव हंड्रेड कंपनीज हैं उसमें जो है इसी इंडिया की जो आईटी कैपिटल है कौन है, बेंगलुरु। उसमें से पचास पाँच पाँच सौ कंपनियां जो हैं फॉर्च्यून वाली, उसमें पचास परसेंट तो बेंगलुरु में ही है। बेंगलुरु को क्या बोलते हैं, इंडिया की आईटी कैपिटल बोलते हैं। ये बात है यहाँ पर। भारत देश के देश में ई आर एन डी क्षेत्र में साढ़े बारह परसेंट करीबन जो है वार्षिक वृद्धि की बता रहे हैं। तीव्रतम गति से प्रगति करने वाला उद्योग है। और global engineering research and development अगर देखा जाए तो दो ट्रिलियन डॉलर पहुंच, पहुंच, पहुंच सकता है, ये एस्टिमेटेड है दो हज़ार पच्चीस तक। और अगर इसमें देखा जाए यहाँ पर, जब policy aims to prepare the state to make use of future opportunities emanating from the sector, मतलब ये मतलब आगे क्या है वो पॉलिसी ये चाहता है कि जो भी फ्यूचर में कोई मतलब चीज़ें उठ के आए वो उसका जो है लाभ उठा सके हम लोग। पॉलिसी का उद्देश्य यही है कि हम जो है सेक्टर का पोटेंशियल जॉब को बनाएं और जो है स्टेट का कंट्रीब्यूशन पूरे देश में बढ़ाएं और जो है स्ट्रेटजिक रणनीतिक इंटरवेंशन करें और जो भी एकेडमी और इंडस्ट्री के बीच में गैप है उसको ख़त्म करें। ठीक, क्योंकि क्या है कि लोग डिग्री पकड़ लेते हैं लेकिन उनको रोज़गार नहीं मिलता, ये वाली बात है। यहाँ पे एक छोटे से डायग्राम में यहाँ पे सब बताया हुआ है, स्टेट का E R N D sector बढ़ाना है पाँच साल में, पचास हज़ार नई जॉब बनानी है, research oriental skill talented pool बनाना है। ठीक, अनुसंधान जो कर सकें उनके लिए मतलब ऐसा पूल बनाना है जो रिसर्च रिसर्च कर सके। ठीक है, और Karnataka में इन्वेस्टमेंट आए ई आर एन डी से रिलेटेड और गैप जो भी है एकेडमी इंडस्ट्री वो ख़त्म किया जा सके, इंडस्ट्री को जो है बेंगलुरु के बाहर भी ले आ सके। ठीक, और ये सारी चीज़ें हैं इसमें। और अगला जो हमारा टॉपिक है थोड़ा सा polity से रिलेटेड, इंपॉर्टेंट बहुत है, मेंस ओरिएंटेड बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Lateral entry की बात हो रही है, यानी पार्श्विक जो भर्तियाँ हैं उनका क्या कारण है, क्या process है, क्या controversy सब जानेंगे। UPSC ने अभी हाल फिलहाल में एक नया एडवर्टीजमेंट निकाला है जिसमें वो चाहते हैं कि टैलेंटेड और मोटिवेटेड इंडियन नेशनल, ठीक है ना, उन्होंने यहाँ पे कहा है प्रतिभाशाली और प्रेरित भारतीय नागरिकों से राष्ट्र निर्माण में योगदान के लिए आवेदन मांगे थे। ठीक, तीन पोस्ट हैं ज्वाइंट सेक्रेटरी की और सत्ताईस डायरेक्टर की सेंट्रल गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में, उसके लिए मांगा गया है यहाँ पे। अब यहाँ पे Lateral entry जो है आपका क्या है, नीति आयोग ने अपने तीन साल के जो एक्शन एजेंडा था उसमें बताया है sector sectoral group of secretaries on governance, ठीक, इन इट्स रिपोर्ट सबमिटेड फरवरी दो हज़ार सत्रह में दी थी, उसमें इसकी बात करी थी Lateral entry की। इसमें इनका यह है कि हम कुछ ऐसे लोगों को जो है उठा के मिडिल और सीनियर मैनेजमेंट पर, मध्यम और वरिष्ठ प्रबंधन स्तरों पर कर्मियों को शामिल करने की सिफारिश की थी सेंट्रल गवर्नमेंट में। और यहाँ पे गवर्नमेंट की रीजनिंग ये है कि भैया हमें कुछ ऐसे लोग मिल जाएंगे जिनके पास डोमेन नॉलेज होगी, ठीक, उनके पास ज्ञान होगा, एक्सपर्टीज होगी, विशेषज्ञता होगी डोमेन एरिया का। डोमेन एरिया समझो, मतलब अगर आपका जो है इंटरनेशनल रिलेशन की बात हो रही है, मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स में हमें जो है economy वाला बंदा तो नहीं चाहिए, हमें चाहिए इंटरनेशनल रिलेशन को जो अच्छी तरीके से समझता हो, तो हम सीधे उसके पास जिसके पास भी इंटरनेशनल रिलेशन से संबंधित डोमेन नॉलेज अच्छी है उसको हम मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल affair में जो है सीधे डायरेक्टली इन Lateral entry के थ्रू जो है भर्ती कर लेंगे। ये बात समझ में आई? ये चाहते हैं, वो कह रहे हैं कि इससे क्या होगा, दो जो है उद्देश्य पूरे हो जाएंगे, एक तो हमें फ्रेश टैलेंट मिल जाएगा और साथ ही साथ जो मैन पावर है उसका अच्छा जो है यूज़ होगा हमारे भारत में और भारत के देश के जो है उन्नति के लिए। Lateral entry का जो क्या है, कितने कर चुके हैं, नया ऐड जो आया है सेकेंड राउंड है, इससे पहले भी जो है दस पोजीशन ज्वाइंट सेक्रेटरी की और चालीस position level of deputy secretary की ये पहले भी भरी जा चुकी हैं। इसका क्रिटिसिज्म ये हुआ है, ज़्यादातर क्रिटिसिज्म हो रहा है कि कुछ जो ग्रुप्स हैं हमारे शेड्यूल का शेड्यूल ट्राइब है ओबीसी वाले, वो कह रहे हैं कि भैया इसमें रिजर्वेशन नहीं है, ऐसा क्यों? और यहाँ पे अगर देखा जाए तो पहले भी यहाँ पे हुआ है, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने चौबीस सितंबर उन्नीस सौ अड़सठ को एक कॉन्ट्रेक्चुअल अपॉइंटमेंट की बात करी थी, उसमें ये कहा था कि आर दी जो कॉन्ट्रेक्चुअल ये अच्छा ये जो Lateral entry है कॉन्ट्रैक्ट पे है, ठीक है, मतलब परमानेंट नहीं है जॉब समझना, तो वो क्या कोटा के लिए मतलब रिजर्वेशन कोटा के लिए ओपन नहीं है क्या, ये पूछा जाएगा अगर आपसे क्वेश्चन। तो यहाँ पे कुछ जवाब देने की कोशिश की गई है कि मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने सितंबर चौबीस उन्नीस सौ अड़सठ को ये बताया था कि सेंट्रल गवर्नमेंट की जो पोस्ट हैं, सर्विसेज हैं, वो रिजर्वेशन में आएंगी, ठीक, रिजर्वेशन में आएंगी शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब और ओबीसी के लिए। अगर कोई भी जो अपॉइंटमेंट आप कर रहे हो वो जो है 45 दिन या उससे ज़्यादा का है तो, समझ में आई बात। लेकिन यहाँ पे जो है डीओपीटी जो, जो कि आरटीआई एक्ट के अंतर्गत आता है, उसने क्या बोला, उसने बोला है कि जो भी पोस्ट कैडर है, सिंगल पोस्ट कैडर, ठीक है ना, सिंगल पोस्ट कैडर कि भैया आईआर के लिए, international relation के लिए, मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स में आपको ले रहे हैं, तो इस तरीके का सिंगल पोस्ट कैडर जो होते हैं ये रिजर्वेशन के अंतर्गत नहीं आते। ये किसने बताया, department of personnel and training ने बताया, आरटीआई के अंतर्गत किसी ने पूछा होगा उसको, ठीक। तो ये वाली अभी डिबेट चल रही है कि मिनिस्ट्री ऑफ, पहले वाला ये कॉन्ट्रेक्चुअल बोल रहा है कि भैया 45 दिन से ज़्यादा कॉन्ट्रेक्चुअल कोई अगर ले रहे हो तो उसमें होना चाहिए रिजर्वेशन। यहाँ पे ये कह रहा है कि सिंगल पोस्ट कैडर है तो रिजर्वेशन नहीं होगा उसमें अप्लाई, ये वाली बात है। Since each post to be filled under this scheme is a single post, reservation is not applicable. चूंकि इस योजना के तहत भरा जाने वाले प्रत्येक पद एकल पद है, इसलिए इन रिक्तियों में आरक्षण लागू नहीं होगा, ठीक। अगला हमारा टॉपिक जो है Swachhata Saarthi Fellowship. अब एक चीज समझना, स्वच्छता मतलब आपका क्लीनलीनेस से बात है, सारथी मतलब आप जो है कुछ फ्रेंड वेंड टाइप से, और फेलोशिप। तो यहाँ पे क्या है, प्रधानमंत्री जी का जो है सिस्टम एक science एंड technology वाली चीज़ है। देखो, प्रधानमंत्री science technology innovation advisory council, इसके अंतर्गत 9 नेशनल मिशन है, जिसमें से एक मिशन है वेस्ट टू वेल्थ, यानी अपशिष्ट से जो है आपका धन, धन मतलब बनाना, ये मिशन है, ठीक। तो इसी मिशन के अंतर्गत यहाँ पे जो ऑफिस है प्रिंसिपल सेक्रेटरी एडवाइजर का, ठीक, ये इसी के अंतर्गत काम करते हैं, प्रिंसिपल साइंटिफिक एडवाइजर का, sorry, P M S T I A C के अंतर्गत ये काम करते हैं। इन्होंने कहा है कि waste to wealth mission launch किया गया है, स्वतंत्र, Swachhata Saarthi Fellowship लॉन्च किया गया है। कई लोग ऐसे जो हैं होनहार लोग हैं, उनको इसमें डाला जाएगा और फेलोशिप है। और यंग जो एम्पावर्ड यंग इनोवेटर जो है, सशक्त यंग, ठीक, युवा इनोवेटर यानी कि नवाचार करने वाले जो हैं, उनको कम्युनिटी वर्क, वेस्ट मैनेजमेंट और जागरूकता इन सब के लिए अवशिष्ट का प्रबंधन, जागरूकता इन सब में जोड़ा जाएगा। और साथ ही साथ जो कैंपेन है, वेस्ट सर्वे है, इन सब में भी जोड़ा जाएगा ताकि हम रिड्यूस कर सकें अपशिष्ट को और ग्रीनर प्लैनेट बना सकें, ठीक। लास्ट डेट जो है इसको अप्लाई करने के लिए वो है 19 March 2021। 500 फेलोशिप इसमें रिकॉग्नाइज किए जाएंगे। 3 कैटेगरी हैं। पहली कैटेगरी में 9 से 12 क्लास तक के बच्चे हैं। दूसरी कैटेगरी में जो है अंडर ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट और रिसर्च स्टूडेंट्स भी हैं। तीसरी कैटेगरी में ये सिटीजन्स वर्किंग इन कम्युनिटी, और जो भी सेल्फ हेल्प ग्रुप और जो है इन सब में काम जो करते हैं, ठीक, स्वयं सहायता समूह और sanitation, sanitary work workers working जो भी हैं अपने जॉब रिक्वायरमेंट और इनके हिसाब से ओपन टू सिटीजन, नागरिकों के लिए ओपन है थर्ड कैटेगरी में, वो भी आ सकते हैं। इस फेलोशिप की जरूरत क्यों पड़ी, आवश्यकता ही क्या है? विविधतापूर्ण संस्कृति वाला देश है हमारा। हमारे यहाँ चक्कर ये है कि हम लोग जब हमारे यहाँ सब मतलब रोज़ सुबह अगर आते हैं जो घर का अपशिष्ट है उसको लेने, तो हम कहते हैं कूड़ा वाले आ गया, बल्कि कूड़े वाले तो हम लोग हैं, हम तो कूड़ा फैला रहे हैं, वो तो कूड़ा साफ कर रहे हैं, ठीक है ना। तो ये है कि कूड़ा फैलाने वाले और साफ करने वाले अलग अलग है, बल्कि होना चाहिए जो कूड़ा करे वो खुद ही साफ करे, तो इसमें कौन सी बुराई है? लेकिन वो एक जो है प्रवृत्ति बनी हुई है और उसको टेक इट फॉर ग्रांटेड लिया जाता है कई हजारों सालों से। तो ये लाइफ स्टाइल हमारे यहाँ जीवन शैली अलग है, अलग अलग जीवन शैली अलग अलग परंपराओं के कारण अनेक पर्यावरणीय चुनौतियाँ भी सामने आती रहती हैं। चुनौतियाँ काफ़ी हो गई हैं। अवशिष्ट उत्पादित करने का जिसके गहरे निहितार्थ और अर्थात जो आमतौर पर अवशिष्ट उत्पादित करते हैं वह प्राय इसका निपटान नहीं करते, मतलब जो कर रहा है वेस्ट वो उसको खत्म नहीं कर रहा है। तो Swachhata Saarthi Fellowship जो है ये एक तरीके से रिकॉग्नाइज करेगा, मान्यता देगा और एग्जाम्पलरी पीपल बनाएगा जो एग्जाम्पल के साथ काम करेंगे, एग्जाम्पल के साथ साथ कि मतलब हम जो भी उनको काम करना दिखाते हैं पहले कि ऐसे होगा, और ये फिर ड्यूटी अपनी समझेंगे कि किस तरीके से अवशिष्ट को टैकल करना है, उसका प्रबंधन करना है साइंटिफिकली एंड सस्टेनेबली, ठीक है, स्थायी रूप से और वैज्ञानिक रूप से, ये वाली चीज़ है। जीरो वेस्ट नेशन बनाना है, ये वाली बात है। एम क्या है इसका? ऐसे student community self help group sanitation work, इनको बुलाओ और वेस्ट का प्रबंधन साइंटिफिकली सस्टेनेबली करना है। अगला जो हमारा टॉपिक है वो है कराकल से रिलेटेड। कराकल जो है ये अब critically endangered उसमें आ गया भारत में, ध्यान रखना भारत में आ गया। वैसे अगर ओवरऑल देखा जाए तो आप लोग को बताना है आईयूसीएन के अंतर्गत कैराकल की क्या है उसकी जो है स्टेटस, ठीक, उसका स्टेटस क्या है आपका प्रोटेक्शन के तौर पे पूरे वर्ल्ड में। इंडिया में critically endangered आ गया। इससे रिलेटेड एक बहुत ही इंपॉर्टेंट जो है एक स्कीम चल रही है, वो भी इसमें बताऊंगा। वो उसी के हिसाब से आपको जो है जो आपके फौना है, जो भी वन्य जीव हैं, उनके कम से कम आप लोग को पता होना चाहिए critically endangered है, एंडेंजर्ड है या थ्रेटेंड है, नियर थ्रेटेंड है, क्या है, ठीक। जो national board of for wild life है, ये वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के अंतर्गत एक वैधानिक संस्था है, सांविधिक संस्था है।
इसने अभी यूनियन मिनिस्ट्री ऑफ environment को ये कहा है कि caracal जो जो कि एक मीडियम साइज वाइल्ड कैट है, उसको राजस्थान और गुजरात में जो है critically endangered स्पीशीज़ में ला दिया गया है। ठीक, तो ये पहले भी मैंने यहाँ इसको थोड़ा सा कवर किया था, आज इसको फिर से जो है कवर कर रहे हैं कि अब ये चीज़ सुनिश्चित हो गई है। ठीक है, अगर आप लोग मेरे से, मेरे साथ से अगर जुड़े हुए हो, दिसंबर 10 तारीख से मैंने चालू किया है सुबह छः बजे रोज़ का प्रोग्राम, तो इसमें आप लोग को मैंने पहले भी ये करवाया था। ठीक, रिकवरी प्रोग्राम जो है, एक हमारे यहाँ एक प्रोग्राम चल रहा है, योजना ये ज़रूरी है, critically endangered species in India जो है, अब उसमें 22 वाइल्ड लाइफ स्पीशीज़ हो गई। इन स्पीशीज़ के बारे में ये कौन सा इनका क्या अभी इंडेंजर्ड है, विलुप्त प्राय तो है ही है, critically endangered क्या है, कहाँ पे पाए जाते हैं, ये सब कुछ देखना जरूरी है, क्योंकि ये भारत सरकार का जो है ये एक प्रोग्राम है। आप भी भारत सरकार के लिए कल काम, कल को काम करेंगे तो आपको ये वाले प्रोग्राम के बारे में जानकारी होना चाहिए, ऐसी एग्ज़ाम की डिमांड है। ठीक है, तो ये चीज़ को एग्ज़ाम की डिमांड समझो और तैयारी करो। वाइल्ड कैट जो है, इसका भी दिखाऊंगा फोटो नीचे, बड़ी खूबसूरत सी है कि मतलब इनके टांगे लंबी होती हैं और शॉर्ट फेस होता है, कैनाइन टीथ होते हैं, इनके कान बहुत लंबे होते हैं काले से, इसी पे उनका नाम पड़ा हुआ है। कि ये caracal मतलब टर्किश में इसका नाम क्या होता है, ब्लैक ईयर। इंडिया में भी इसे सिया घोष गोश बोला जाता है, जिसका पारसी में, पर्शियन में मतलब होता है ब्लैक ईयर। संस्कृत एक कथा में अगर देखा जाए तो इसका जो है एक स्मॉल वाइल्ड कैट नेम्ड दीर्घकान, यानी कि लॉन्ग ईयर्ड नाम से भी इसका जिक्र किया गया है। Caracal जो है वो कई सारे जो है सेवरल डजन कंट्रीज में पाया जाता है, Africa, Middle East, Central and South Asia में। ठीक है, आपका साउथ एशिया, मतलब दक्षिण एशिया जो है, आपका सेंट्रल एशिया, इन सब में पाया जाता है ये। ठीक है, और ये काफ़ी मतलब देखा जाए तो वैल्यूड है for its litheness and extraordinary ability to catch birds in flight, मतलब उड़ती हुई चिड़िया को ये पकड़ लेता है। अगर आप इसको देखो वीडियो बहुत ही खतरनाक, बहुत मज़ा आता है इसको देखने में। इसकी जीवंतता और ऊंची उड़ान भरने वाले पक्षियों को पकड़ने की असाधारण क्षमता के लिए महत्व दिया गया है परंपरागत रूप से। ठीक, ये it is a favourite coursing और हंटिंग एनिमल इन इंडिया। पहले मतलब खाया भी जाता था ये मध्य मतलब मध्ययुगीन भारत में, मध्यकालीन भारत में जो है इसको खाया भी जाता था, हंटिंग के लिए भी यूज़ किया जाता था। ठीक, कंसर्न यही है कि इसका जो एक जो है ये एक तरीके का जो नॉक्टर्नल एनिमल है, यानी कि रात को ये निकलता है, दिखता भी बहुत कम है और जो है मुख्य रूप से निशाचर जानवर है, दिनों में इसे में इसे सामान्य रूप से नहीं देखा जा सकता है।
और कई सारे और भी इसके साथ में भय जुड़े हुए हैं कि ये जो है अब विलुप्त होने वाला है। और इसीलिए ये ये भी कहा जा रहा है कि पचास से भी कम है इस समय भारत में ये। और ये इनको list of critically endangered animal में डाल दिया गया है। इसकी वजह से क्या होगा कि सेंट्रल फंडिंग जो केंद्र सरकार है वो उसको फंडिंग करेगी, उनके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा स्टडी होगी, उनका कहाँ पे हैबिटेट है, कहाँ पे रहते हैं, क्या खाते हैं, ये सब चीज़ों को ध्यान देते हुए फिर उनकी जो है, इनकी रिकवरी, इनका जो है अच्छे से संरक्षण संवर्धन किया जाएगा। रिकवरी प्रोग्राम क्या है आपका? सेंट्रली फंडेड स्कीम है किसके अंतर्गत? ये ज़रूरी है जानना। Integrated development of wild life habitat, इसको पढ़ना ज़रूरी है, इस पर नोट बनाने हैं आप लोगों को आज, ठीक। Integrated development of wild life wild life habitat के अंतर्गत ये आता है आपका, ठीक, ये वाला प्रोग्राम जो critically endangered वाला जो है, ठीक। और 2008-9 में चालू हुआ था I D W H. ये मतलब यही है कि जो भी सपोर्ट हमें प्रोटेक्टेड एरियाज़ को देना है, संरक्षित क्षेत्रों को देना, और लेकिन इसमें देखो national park, wild life sanctuary, वन्य जीव अभयारण्य, कंजर्वेशन रिजर्व, कम्युनिटी रिजर्व, सब तो आ रहे हैं, लेकिन टाइगर रिजर्व नहीं आएगा, ध्यान रखना। कहीं यहाँ पूछ ले कि मान लीजिए यहाँ से बैकग्राउंड से क्वेश्चन पूछ ले, I D W S में प्रोटेक्टेड एरियाज में दिया जाता है, जैसे कि टाइगर रिजर्व, कम्युनिटी रिजर्व और कंजर्वेशन रिजर्व, तो वहाँ पे टाइगर रिजर्व नहीं होगा, ध्यान रखना, ठीक। और पढ़ते समय क्वेश्चन फ्रेम करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। इसके वाइल्ड लाइफ जो भी इसके आउटसाइड है प्रोटेक्टेड एरियाज, उनको भी, उनकी भी रिकवरी प्रोग्राम चलाता भी दिखाता हूँ, ठीक। इसमें तीन कंपोनेंट हैं I D ये वाले डब्ल्यू एच में। इसमें एक तो पहला यही है कि भैया national park, wild life sanctuary, conservation reserve, community reserve, इन सब में होगा। प्रोजेक्ट टाइगर वाले जो है वो नहीं होंगे, सेंट्रल असिस्टेंस इसमें मिलता है। और ऐसे प्रोटेक्टेड एरियाज हैं जो जो प्रोटेक्टेड एरियाज के बाहर वाइल्ड लाइफ है, उनका भी संरक्षण किया जाता है, बायोडाइवर्सिटी प्लान बनाता है कौन, चीफ वाइल्ड लाइफ वार्डन बनाता है, ठीक। यहाँ पे मान लो अगर कह दे national board for wild life बनाता है तो नहीं होगा, ठीक। अच्छा, यहाँ पे अभी national for board for wild life ने ये किसको, मिनिस्ट्री ऑफ environment वाले को कहा है कि caracal को critically endangered वाला जो प्रोग्राम है उसमें जोड़ दो, तो ये चीज़ ने यहाँ पे गई है, ठीक है। और चीफ वाइल्ड लाइफ वार्डन जो होते हैं वो बायोडाइवर्सिटी प्लान कौन बनाता है, चीफ वाइल्ड लाइफ वार्डन बनाता है, ये ध्यान रखना प्लीज, ठीक। Recovery programme for critically endangered, ये I D W H के अंतर्गत तीसरा कंपोनेंट है। Recovery programme for critically endangered habitat and species, ठीक है ना। रिकवरी करना है जो विलुप्त प्राय बिल्कुल होने वाले हो चुके हैं, मतलब उनको रोकना है क्रिटिकली, जो भी उनके हैबिटेट हैं स्पेशीज है उनसे। अब कौन कौन से स्पेशीज हैं उनको मैं यहाँ पे बोल रहा हूँ, सोलह, वैसे तो बाईस हो गए, सोलह स्पेशीज जो है, जो पहले जो वाली फोटो है ये पुरानी, तो इसमें देखो स्नो लेपर्ड, और ध्यान देना इससे UPSC ऑलरेडी क्वेश्चन पूछ भी चुका है। बस्टर्ड पिछले साल क्वेश्चन पूछा। Dolphin aquatic animal of India कौन सा है, ये भी पूछ चुका है। हैंगुल पूछ चुका है। नीलगिरी ताहर पूछ चुका है। मैं ऐसे ही नहीं बताता हूँ, यही होता है स्मार्ट वर्क। अगर आपको, आप परेशान हो के अरे पूरे देश में तो इतने सारे जानवर हैं कैसे पढ़ेंगे, अरे ऐसे पढ़ो ना यार जैसे बताया जा रहा है, जैसे जो डिमांड है एग्जाम की। डुगोंग पूछ चुका है। सी काउ क्या होता है ये बताइए, ऑलरेडी पूछ चुका है, ठीक है। आपका ये एडिबल नेस्ट स्विफ्टलेट इस, इसी बार 2020 में ही पूछा है ये वाले नाम लेके कि भैया बताओ इनमें से कौन ये किससे संबंधित, तो बर्ड से रिलेटेड था। Asian wild life buffalo, Nicobar megapode, vulture, vulture पे पूछ चुका है। मालाबार सिबिट, इंडियन राइनो कितनी बार पूछ चुका है। एशियाटिक लाइन लायन, ठीक, इस पे भी पूछ चुका है क्वेश्चन। स्वयं डियर, इस पे भी पूछ चुका है 2013 से। अगर आपको यकीन नहीं आ रहा है उठाओ 2013 से प्रीवियस क्वेश्चन और ये सारे आपको नाम मिल जाए इनमें, तो आप मेरा नाम बदल दीजिएगा, ठीक। चैलेंज है, चैलेंज, ठीक है। तो ये चीज़ है, आप लोग की चीज़ समझना चाहिए। अच्छा, रिकवरी प्रोग्राम भी, प्लान भी कौन बनाते हैं? चीफ वाइल्ड लाइफ वार्डन बनाते हैं। रिकवरी प्लान किसके अंतर्गत बनता है? Recovery programme for critically endangered habitat and species के अंतर्गत, ठीक। समझ में आया? देखो जो चीज़ मैं यहाँ बता रहा हूँ उसके पीछे रीजन है, उसको फॉलो करते चलो, सब कुछ हो जाएगा बढ़िया से। और हम लोग आ गए अपने फेवरेट सेक्शन पे, कौन बनेगा आई एस पी सी। यहाँ पे हम लोग समझते हैं कि किस तरीके से हम पढ़ते तो हैं नहीं, किस तरीके से हमें एग्जाम में क्वेश्चन करना भी होता है। तो उसमें देखिए अभी क्या है, हुरून ग्लोबल रिच लिस्ट निकाली गई 2021 की, इसमें कौन से स्टेटमेंट सही है? बारह, बारहवा एडिशन था, नहीं तेरहवा एडिशन था, पहला इसलिए स्टेटमेंट गलत हो गया, और सही पूछा है तो पहला वाला गलत है, तो मतलब सीधे सीधे आपको पता लग गया सी ऑप्शन है। ऐसे आप लोग को यहाँ पे निकालना चाहिए एलिमिनेशन मेथड से। पिछले दो दिनों में, ठीक है, पिछले दो दिनों में नहीं होगा, ये गलत है। साल भर में देखो वर्ल्ड ने 607 नए बिलियनियर जोड़े, और अगर आप देखा जाए तो हर दो दिन में तीन बिलियनियर जोड़े गए। बल्कि कोविड वोविड चल रहा था, देख रहे थे, तब भी जो, तभी तो ये कहा जा रहा है ना, जो अमीर है वो और अमीर होते चले गए, जो गरीब है वो और गरीब हो गए, ठीक है। तो ये वाली बात है। और एलॉन मस्क जो है ये एक सौ इक्यावन बिलियन डॉलर के साथ सबसे ज़्यादा इनकी वर्थ बढ़ी है और दुनिया के सबसे अमीर आदमी बन गए। हालांकि अब ये नीचे गिर गए हैं, ठीक, फिर से जो है जेफ बेजोस बन गया है लेटेस्ट। लेकिन ये वाली जो रिपोर्ट है इसमें यही नाम दिया गया, दसवां संस्करण था। इंडिया में भी पचपन नए बिलेनियर जुड़े हैं, समझना, हर वीक में एक बिलेनियर जुड़ा है इंडिया में। और जो है इंडिया का थर्ड स्पॉट है, पहले स्पॉट पे चाइना है, फिर यूएसए है, फिर इंडिया है। बिलेनियर की संख्या में देखा जाए तो इंडिया में कितने हैं, एक सौ सतहत्तर बिलेनियर हैं। और उन सब में सबसे ऊपर कौन है? मुकेश भैया। मुकेश भैया है आठवें नंबर पर, ठीक, चौबीस परसेंट के से इनकी जो है आमदी मतलब इनकी अर्निंग बढ़ी है, समझ लो चौबीस परसेंट से। अच्छा, आप लोग से एक क्वेश्चन है सिंपल सा कि आप लोग बता सकते हो कि मनरेगा जो गरीबों को दिया जाता है उसमें कितने परसेंट से वृद्धि हुई है उनके वेजेस पे, जरा बताइए। मिनिमम वेजेस पे कितनी वृद्धि हुई है और मनरेगा में कितने जो दिया जाता है भत्ता उसमें कितने परसेंट से वृद्धि हुई है, ये बताइए। अगर वृद्धि नहीं हुई है तो वो पैसा कहाँ जा रहा है समझ में आना चाहिए, ठीक। तो ये वाली चीज़ है। और मतलब ये सिर्फ इन्हीं के नहीं, बाकी और भी कई सारे अमीर हैं उनकी जेबों में जाता है पैसा। Exercise desert flag six version जो है इससे संबंधित कौन से कथन सही है ये पूछा गया है। डेजर्ट फ्लैग ये एक एक्सरसाइज है, एनुअली होती है, मल्टीनेशनल लार्ज फोर्स जो है वॉरफेयर एक्सरसाइज है। फ्रांस एयरफोर्स के साथ ने इसको जो है होस्ट किया है। देखिए पहला स्टेटमेंट गलत है, आप लोगों ने सुना होगा नाम डेजर्ट ईगल, ठीक, डेजर्ट फ्लैग, ये सब जो है कहाँ यूएई में होता है, ठीक। तो इसलिए पहला स्टेटमेंट गलत था, और अगर पहला गलत है तो ये भी गलत, ये भी गलत है, तो ये बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। खैर हम पढ़ लेते हैं यहाँ पे तीन वीक का ये है, अल दाफरा एयरबेस यूएई में होगा। साथ ही साथ एयरफोर्स जो है यूएई की इंडिया पहली बार भाग ले रहा है, इसलिए इंपॉर्टेंट है ये वाली, ठीक है। यहाँ पे बात हो रही है एक्सरसाइज डेजर्ट फ्लैग की बात हो रही है, समझना। तो इंडिया पहली बार यहाँ पे पार्ट ले रहा है, और कौन कौन है, यूएसए है, फ्रांस है, सऊदी है, साउथ कोरिया, बहरीन है, ठीक। तो बी ऑप्शन यहाँ पे यूएई के एयरफोर्स को ये इसको होस्ट करता है। First time Indian air force जो है इसमें पार्ट ले रही है, और यूएई तो बता ही दिया। और यूएई के साथ हमारे और कौन कौन से मिलिट्री एक्सरसाइज होते हैं, बिलाट होता है, यानी कि बायलैट ये बोल सकते हो इसको, बायलैटरल नेवल एक्सरसाइज, और डेजर्ट ईगल टू, ठीक, ये एयरफोर्स का है। यहाँ पे किसकी बात हो रही है, डेजर्ट ईगल की बात नहीं हो रही, यहाँ ईगल फ्लैग की बात हो रही है, यहाँ पे सॉरी डेजर्ट फ्लैग की बात हो रही है, ठीक है, डेजर्ट फ्लैग। तो इस तरीके से आज का हमारा सेशन खत्म होता है। अगर आप लोग को अच्छा लगता है तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिए। और अगर आप लोग हमारे साथ जुड़ना चाहते हो Paid Group में तो UPSC का जो है 12 March से, और जो है ईपीएससी का मैंने जो है कल ही NOTIFICATION पूरा एक A to Z detail explain किया है, उसको ज़रूर देख लीजिएगा, ठीक। EPFO का जो है 9 March से नया Paid Group चालू हो रहा है, दोनों ही कंप्लीट Paid Group हैं। अगर आप लोग ज्वाइन करना तो eight five six four double eight zero five three zero nine six nine six zero double six zero eight nine पे आप लोग कॉल कर सकते हैं। तो चलिए कल फिर से आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए अलविदा, जय हिंद, जय Bharat, all the very best है। वो NOTIFICATION वाला वीडियो जरूर देख लेना, इंपॉर्टेंट है।